Hello everyone, welcome to for nurses preparation YouTube channel. I am Neeraj Kumar Kaithal. आज की ये क्लास nursing जॉब्स एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे सभी स्टूडेंट्स के लिए है। इस क्लास में लिए गए सभी nursing MCQs AIIMS NORCET, Rajasthan CHO, RML, PGI, ESIC, DSSSB जैसे एग्जाम्स को टारगेट करते हुए तैयार की है। होपफुली ये क्लास आपको इन सभी रिक्रूटमेंट एग्जाम्स में हेल्प करेगी। For nurses preparation YouTube channel पर मंडे टू सैटरडे रात आठ बजे इसी तरह की क्लासेस रेगुलरली अपलोड की जाती हैं। nursing रिक्रूटमेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन और इसी तरह की एमसीक्यू क्लासेस को रेगुलरली पाने के लिए आप for nurses preparation YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। क्लास को पूरा देखने के बाद यदि आपको क्लास अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करके उन्हें भी nursing officer बनने में हेल्प जरूर करें। So friends, let's begin our today's MCQ class. Question is, the hypersecretion of growth hormone leads to. अगर किसी क्लाइंट में ग्रोथ हार्मोन का बहुत ज़्यादा सिक्रीशन होता है तो इसकी वजह से कौन सी कंडीशन हो सकती है? Cretinism, myxoedema, acromegaly, Graves disease. Important condition है ये। The right answer is option C, acromegaly. Growth hormone anterior pituitary द्वारा सिक्रीट होता है। आप नोट कर सकते हैं, growth hormone secreted by anterior pituitary gland.
और इस हार्मोन का काम होता है शरीर में ग्रोथ को बनाना, यानी कि बच्चा जब बड़े होकर अडल्ट एज में अपनी फुल हाइट को पाता है तो उसकी हाइट बढ़ने के लिए जो हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है वो ग्रोथ हार्मोन ही है। अब बात करते हैं कि एक्रोमेगैली कंडीशन होता क्या है। मान लीजिए प्यूबर्टी के बाद या अडल्ट एज के बाद अचानक से ग्रोथ हार्मोन का सिक्रीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो इस हार्मोन के इफेक्ट के कारण लंबाई तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन क्लाइंट की जो फिंगर्स हैं वो बहुत ज़्यादा एबनॉर्मली लॉन्ग हो जाएंगी, नोज जो है लॉन्ग हो जाएगी। इसके अलावा जो फॉरहेड है, फेस है, वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड होगा, चौड़ा और चपटा दिखाई देगा। ये सभी कंडीशन, ये सभी फाइंडिंग्स एक्रोमेगैली के नाम से जानी जाती है। इसके अलावा यदि ग्रोथ हार्मोन प्यूबर्टी से पहले यानी चाइल्डहुड एज के अंदर बहुत ज़्यादा सिक्रीट हो जाए तो इसकी वजह से बच्चे की लंबाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इस कंडीशन को हम गिगेंटिज्म के नाम से जानते हैं। आप चाहें तो यहाँ नोट कर लीजिएगा, गिगेंटिज्म यानी कि बच्चे की हाइट का बहुत ज़्यादा एक्सेसिव एबनॉर्मली लॉन्ग होना गिगेंटिज्म है। और ये किसकी वजह से होता है? प्यूबर्टी से पहले ग्रोथ हार्मोन के बहुत ज़्यादा सिक्रीट होने के कारण देखा जाता है। अब हम बात करते हैं कि क्रेटिनिज्म कंडीशन क्या होती है। क्रेटिनिज्म कंडीशन प्रीवियस एग्जाम में पूछी गई है, इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आप याद रखिएगा, ये एक कंजेनाइटल कंडीशन है, यानी जन्म के साथ ही पाई जाने वाली कंडीशन है। इसमें थायराइड हार्मोन की कमी देखी जाती है। बच्चे में थायराइड हार्मोन की कमी रहती है, जिसकी वजह से उसका फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट नहीं हो पाता और बेसल मेटाबॉलिज्म भी धीमे होता है। ये कंडीशन क्रेटिनिज्म कहलाता है। तो हम कह सकते हैं कि थायराइड हार्मोन की कमी के कारण बच्चे का फिजिकल मेंटल डेवलपमेंट ना हो पाना क्रेटिनिज्म है और ये एक जन्मजात रोग भी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं माइक्सिटीमा क्या होता है। माइक्सिटीमा एक रेयर और बहुत ही ज़्यादा डेंजरस कंडीशन है जो कि हाइपोथायरॉयडिज्म के कारण देखने को मिलती है। इसका इफेक्ट शरीर के बहुत सारे ऑर्गन्स में आता है और बॉडी में अल्टर्ड सेंसोरियम वाली कंडीशन भी देखने को मिलती है। अगर इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट ना हो तो क्लाइंट की डेथ तक हो सकती है।
लास्ट है आपका Grave disease. Grave disease immune system का डिसऑर्डर है। इसकी वजह से हमारे शरीर में एक्सेसिव थायराइड हार्मोन का प्रोडक्शन होने लगता है। एक बार फिर से देखिएगा, ग्रेव डिजीज को आप हाइपरथायरॉयडिज्म के नाम से भी जान सकते हैं। ये एक इम्यून सिस्टम का डिसऑर्डर है जिसके कारण बहुत ज़्यादा थायराइड हार्मोन सिक्रीट होता है। Next question, best indicator of HIV prognosis is. इनमें से एचआईवी डिजीज के प्रोग्नोसिस के लिए किस टेस्ट का इस्तेमाल करना बेस्ट माना जाता है? CD four cell count, CD eight cell count, HIV RNA, ELISA. The right answer is option A, CD four cell count. अगर किसी क्लाइंट को ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी वायरस का इन्फेक्शन हो जाए तो इस वायरस के इन्फेक्शन के बाद पेशेंट को acquired immuno deficiency syndrome condition develop हो जाती है, एड्स हो जाता है, जिसमें उसका इम्यून सिस्टम बिल्कुल भी काम नहीं करता, इम्यूनिटी लगभग खत्म हो जाती है, जिसके कारण उसे दूसरे इन्फेक्शंस बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं और फाइनली क्लाइंट की डेथ हो जाती है। एचआईवी कंडीशन को आइडेंटिफाई करने के लिए सी डी फोर सेल काउंट को हम बहुत ही ज़्यादा अच्छा इंडिकेटर मानते हैं। अगर C D four cell count two hundred से नीचे हो जाए तो हमें ये प-, बताता है कि क्लाइंट को एच आई वी एड्स हो चुका है। इसके अलावा plasma human immunodeficiency virus type one viral load, इसे आप नोट कर लीजिएगा, plasma human immunodeficiency virus type one viral load, ये दो टेस्ट हैं जिनके द्वारा आप बेस्ट तरीके से एचआईवी कंडीशन का प्रोग्नोसिस कर सकते हैं। प्रोग्नोसिस शब्द का सिंपल मीनिंग होता है कि क्लाइंट में ये डिजीज ठीक हो पाएगा या नहीं, किसी भी क्लाइंट में हुए डिजीज के ठीक होने की कितनी संभावना है, इसे पता करना प्रोग्नोसिस है। ए-, एलाइजा टेस्ट का फुल फॉर्म होता है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, और ये एचआईवी को आइडेंटिफाई करने का एक प्रकार का स्क्रीनिंग टेस्ट है। So take screenshot for your revision.
Next question is, in which disease patient walk in bent posture? इनमें से किस कंडीशन के होने पर व्यक्ति बेंट पोस्चर में चलता है, यानी कि झुककर चलता है? Malaria, chikungunya, filaria, dengue. The right answer is option B, chikungunya. Parkinson और चिकनगुनिया दो ऐसी डिजीज कंडीशंस हैं जिनमें क्लाइंट झुककर चलता है, यानी बेंट पोस्चर में वॉक करता है। Next question, RNTCP is a national programme for which disease? RNTCP एक नेशनल प्रोग्राम है जो कि किस डिजीज से संबंधित है, ये आपको बताना है। Leprosy, tuberculosis, HIV, poliomyelitis. Yes, आप बिल्कुल सही हैं। Option B is correct answer. RNTCP programme is related with tuberculosis condition. आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि RNTCP का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप बता सकते हैं it stands for revised national tuberculosis control programme. Note कर लीजिएगा, revised national tuberculosis control programme. इसके अलावा यहाँ से पूछा जा सकता है कि ये प्रोग्राम कब लॉन्च किया गया था, तो आप बताएंगे 1997 के अंदर। 1993 में WHO ने टीबी को ग्लोबल इमरजेंसी डिक्लेयर किया था। उसी के बाद इंडियन गवर्नमेंट ने टीबी के कंट्रोल हेतु ये प्रोग्राम लॉन्च किया था। नोट कर सकते हैं, WHO ने टीबी डिजीज को इमरजेंसी डिक्लेयर किया था किस ईयर में? 1993 के अंदर। और उसी के बाद भारत सरकार ने भारत में टीबी को कंट्रोल करने के लिए एक स्ट्रेटजी बनाई, एक प्लान बनाया, उसे ही हमने RNTCP programme का नाम दिया, जो कि 1997 के अंदर लॉन्च किया गया था।
इसके अलावा यहाँ से आपसे एक चीज़ और पूछी जा सकती है कि डॉट्स क्या है, तो याद रखिएगा टीबी डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए जो ट्रीटमेंट आप इस्तेमाल करते हैं उसे हम डॉट्स थेरेपी के नाम से जानते हैं और ये डॉट्स थेरेपी RNTCP programme के तहत ही लॉन्च की गई थी। डॉट्स का फुल फॉर्म प्रीवियस एग्जाम के अंदर पूछा गया है, आप चाहें तो इसे नोट कर लीजिएगा। Direct, directly observed, directly observed treatment short course, directly observe treatment short course, ये डोट्स थेरेपी है जो कि टीबी के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल की जाती है और इसे RNTCP programme के तहत ही लॉन्च किया गया था। एक चीज और जो रिसेंट है उसे भी आप चाहें तो नोट कर लीजिएगा। वर्तमान में RNTCP programme को हमने NTEP programme का नाम दिया है। अब RNTCP programme यानी revised national control tuberculosis control programme NTEP programme के नाम से जाना जाता है और NTEP programme का फुल फॉर्म है national tuberculosis elimination programme. National tuberculosis elimination programme, इसे आप याद कर लीजिएगा। और इस NTEP programme का मेन जो उद्देश्य है वो यह है कि 2025 तक हमें टीबी डिजीज को इंडिया से हटाना है। इस उद्देश्य के साथ NTEP programme launch किया गया है। देखिएगा, इस बेसिक से कॉन्सेप्ट को समझिएगा, ये आपको हमेशा कम्युनिटी में हेल्प करेगा। जब भी कोई डिजीज कंडीशन आती है, अचानक फैलती है, तो सबसे पहले हम कोशिश करते हैं कि इस डिजीज को कंट्रोल किया जाए, इसे ज़्यादा फैलने से रोका जाए। उसके बाद इसे एलिमिनेट करने के बारे में सोचा जाता है और फाइनली इरेडिकेट करने के बारे में सोचा जाता है। कंट्रोल इस लेवल पर किया जाता है कि ये पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम ना रहे और उसके बाद एलिमिनेट करते हैं, उसके बाद इरेडिकेट करते हैं। एक बार फिर से सभी चीज़ों को समराइज वे में समझ लेते हैं। आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है, स्पेशली राजस्थान CHO exam के लिए। स्टार मार्क कर देते हैं इस क्वेश्चन को हम।
सबसे पहली बात, आर एन टी सी पी जो प्रोग्राम है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप बताएंगे revised national tuberculosis control programme. इस प्रोग्राम को डब्ल्यू एच ओ द्वारा 1993 में ट्यूबरक्लोसिस डिजीज को ग्लोबल इमरजेंसी डिक्लेयर करने के बाद लॉन्च किया गया था और ये प्रोग्राम 1997 में आया था। इस प्रोग्राम के अंतर्गत टीबी डिजीज के ट्रीटमेंट हेतु डॉट्स थेरेपी का इस्तेमाल किया जाता है और डॉट्स थेरेपी का फुल फॉर्म है directly observe treatment short course. R N T C P programme वर्तमान में एन टी ई पी के नाम से जाना जाता है। एन टी ई पी का फुल फॉर्म है नेशनल ट्यूबरक्लोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम और इस एन टी ई पी प्रोग्राम का मेन गोल है कि टीबी डिजीज को 2025 से पहले एलिमिनेट कर दिया जाए। Next question is, main product of protein metabolism is. Protein metabolism के बाद मेन प्रोडक्ट क्या बनता है? आयोडीन, यूरिया, कार्बोहाइड्रेट या फिर glycogen. The right answer is option B, urea. Protein metabolism के बाद फाइनल प्रोडक्ट के रूप में यूरिया तैयार होता है। प्रोटीन की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट की बात की जाए तो एमिनो एसिड मानी जाती है। Amino acid is a structural and functional unit of protein metabolism. Protein metabolism के बाद बने यूरिया का मैक्सिमम पार्ट जो है यूरिन के थ्रू बॉडी से एक्सक्रीट आउट होता है। हम कह सकते हैं कि यूरिन के अंदर नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट का 80 टू 90% पार्ट यूरिन में यूरिया के रूप में एक्सक्रीट आउट होता है। वहीं यदि आपसे पूछ लिया जाए कि कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म के बाद एंड प्रोडक्ट के रूप में क्या बनता है, तो आप बता सकते हैं CO2 and H2O। Carbohydrate की मेटाबॉलिज्म के बाद एंड प्रोडक्ट के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का फॉर्मेशन होता है। Next question is, cardiac muscles differs from skeletal muscles by.
इन चारों ऑप्शंस में से आपको उस डिफरेंस को सेलेक्ट करना है जो कि कार्डियक मसल्स और स्केलेटल मसल्स को डिफरेंशिएट कर पा रहा हो। Option A, it contains actin and myosin. Option B, it has automaticity and conductivity. Option C, it needs calcium for contraction. Option D, it thrives without oxygen. The right answer is option B, it has automaticity and conductivity. Cardiac muscles के अंदर ऑटोमेटिसिटी और कंडक्टिविटी का फंक्शन पाया जाता है जो कि स्केलेटल मसल्स के अंदर नहीं होता। हमारे कार्डियक मसल्स यानी हार्ट में पाए जाने वाले मसल्स, इनके अंदर स्पेशलाइज्ड कार्डियक मसल फाइबर्स पाए जाते हैं जो कि ऑटोमेटिकली रिदम को जनरेट कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्शंस को जनरेट कर सकते हैं और इन्हीं की प्रेजेंस के कारण ये स्केलेटल मसल्स से कुछ अलग होते हैं। इसके अलावा कार्डियक मसल्स के अंदर गैप जंक्शंस पाए जाते हैं जिसके कारण हार्ट में इंपल्सेस की फास्टर कंडक्टिविटी देखने को मिलती है as compare to the skeletal muscles जहां पर ये एब्सेंट होते हैं। Next question, plasma protein which determines oncotic pressure is. इन चारों ऑप्शंस में से उस प्लाज्मा प्रोटीन का नाम आपको सेलेक्ट करना है जो कि ऑन्कोटिक प्रेशर को बताता हो, मेंटेन करता हो। Albumin, globulin, haem, prothrombin. The right answer is option A, albumin. Plasma के अंदर एल्ब्यूमिन नाम का प्रोटीन सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है और इस एल्ब्यूमिन प्रोटीन का साइज दूसरे सभी प्लाज्मा प्रोटीन की तुलना में कम होते हैं। ये एल्ब्यूमिन ब्लड वेसल्स के अंदर फ्लूइड को बांध कर रखता है यानी ऑन्कोटिक प्रेशर मेंटेन करता है। अगर शरीर में इस एल्ब्यूमिन प्रोटीन की कमी हो जाए तो ऑन्कोटिक प्रेशर डिस्टर्ब होगा और पूरी बॉडी के अंदर एडिमा डेवलप हो सकती है और severe albumin deficiency condition ascitic, ascites disease cause कर सकती है। इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझिएगा। मान लीजिए कि ये ब्लड वेसल है और इसके अंदर ये प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं।
इन प्लाज्मा प्रोटीन के द्वारा इस ब्लड वेसल के अंदर जितना भी फ्लूइड है, लिक्विड है, उसे इसके अंदर ही रोक कर रखा जाता है। अब मान लीजिए किसी वजह से ब्लड वेसल के अंदर इन प्लाज्मा प्रोटीन की कमी होने लगी, एल्ब्यूमिन की कमी होने लगी, तो एल्ब्यूमिन्स की कमी होने के कारण जो इसके अंदर लिक्विड पोर्शन था, फ्लूइड था, वो ब्लड वेसल से निकलकर बाहर की तरफ आ जाएगा और इस बाहर आए फ्लूइड के कारण पूरी बॉडी के अंदर एडिमा डेवलप हो सकती है। और ये कब हो रहा है? जब ऑन्कोटिक प्रेशर कम हो चुका है, एल्ब्यूमिन की कमी हो चुकी है। होपफुली अब आप इस चीज को समझ गए हैं। Plasma protein albumin oncotic pressure को मेंटेन करवाता है, जिसके कारण फ्लूइड ब्लड वेसल्स के अंदर ही रहता है। अगर इसकी कमी हो जाए तो ऑन्कोटिक प्रेशर डिस्टर्ब होगा और डिस्टर्ब या डिक्रीज ऑन्कोटिक प्रेशर के कारण ब्लड वेसल से लिक्विड पोर्शन बाहर आएगा और बॉडी के अंदर एडिमा कंडीशन देखने को मिलेगी। Next question is, which one is not a bacterial disease? इनमें से कौन सा बैक्टीरियल डिजीज नहीं है? Tetanus, enteric fever, pediculosis, diarrhoea. The right answer is option C, pediculosis. Pediculosis body के अलग-अलग पार्ट्स पर पाए जाने वाली डिजीज कंडीशन है और बेसिकली ये लीस इन्फेस्टेशन के कारण होती है। Lice, it is a lice infestation. इसके अलावा टिटनस, एंट्रिक फीवर, डायरिया ये सभी बैक्टीरिया द्वारा हो सकती हैं। अपकमिंग राजस्थान सीएचओ एग्जाम के रिगार्डिंग बात की जाए तो कुछ कॉमन बैक्टीरियल डिजीज कंडीशन जो कि ह्यूमंस को मोस्ट कॉमनली अफेक्ट करती हैं और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, इन्हें क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस डिजीज, जिसे आप शॉर्ट में टीबी नाम से भी जानते हैं, ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया द्वारा होता है। नेक्स्ट है डिप्थीरिया, ये कॉर्ने बैक्टीरियम डिप्थीरी बैक्टीरिया द्वारा होता है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आपके रिवीजन के लिए। कॉलेरा डिजीज विब्रियो कॉलेरा नामक बैक्टीरिया से होता है। Leprosy mycobacterium leprae, pertussis Bordetella pertussis जिसे आप वूपिंग कफ के नाम से भी जानते हैं, tetanus Clostridium tetani, plague Yersinia pestis, gonorrhoea Neisseria gonorrhoeae, syphilis Treponema pallidum. Upcoming exams के लिए ये टेबल इंपॉर्टेंट हो सकती है।
Next question, in the following which is not a sign of depression? इनमें से डिप्रेशन का साइन कौन सा नहीं है? Anhedonia, irritability, restlessness, hopefulness. Depression के पेशेंट में कौन सी फाइंडिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी? Yes, exactly the answer is option D, hopefulness. Depression वाला पेशेंट कभी भी आशावादी नहीं हो सकता, होपफुल नहीं हो सकता। इसके अलावा एनहेडोनिया कंडीशन का मतलब होता है डिप्रेशन वाली स्टेट से पहले जिन एक्टिविटीज़ को करने में क्लाइंट को प्लेजर फील होता था, डिप्रेशन होने के बाद उन एक्टिविटीज़ को करने पर भी उसे प्लेजर फील नहीं हो, तो ये कंडीशन एनहेडोनिया कहलाता है। इरिटेबिलिटी का मतलब आप सभी समझते हैं, हमेशा क्लाइंट इरिटेबल महसूस करेगा। और रेस्टलेस का मतलब होता है क्लाइंट हमेशा बेचैन रहेगा। तो ये सभी फाइंडिंग्स आपको डिप्रेशन वाले क्लाइंट में देखने को मिलेंगी। Next question is, the most common visual problem in India is. India में विजन से रिलेटेड सबसे ज्यादा पाई जाने वाली प्रॉब्लम कौन सी है? Option A refractive error, option B cataract. Previous exam में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। Yes, exactly option A is correct here. India ही नहीं पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा पाए जाने वाली विजन से रिलेटेड प्रॉब्लम है रिफ्रैक्टिव एरर। साधारण शब्दों में यदि आप समझना चाहें तो इसे इस तरह से याद रख सकते हैं कि पूरी दुनिया में स्पेक्स का इस्तेमाल करने वाले लोगों की संख्या किसी भी आई प्रॉब्लम की तुलना में ज़्यादा है। यानी कि पेशेंट्स की जो आई की शेप है वो एबनॉर्मल हो जाती है, जिसके कारण लाइट रेस प्रॉपरली रेटिना पर फोकस नहीं होती और क्लियर इमेज नहीं बन पाती, जिसके कारण उन्हें धुंधला दिखाई देता है और इस धुंधलेपन की शिकायत को दूर करने के लिए उन्हें स्पेक्स या चश्मा लगाना पड़ता है। सो, हम कह सकते हैं कि refractive error is a most common visual problem in India and world also.
रिफ्रैक्टिव एरर की बात की जाए तो कुछ कॉमन टाइप की रिफ्रैक्टिव एरर्स जो कि अपकमिंग एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं उन्हें हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मायोपिया कंडीशन की। मायोपिया कंडीशन को आप नियर साइटेडनेस के नाम से जानते हैं, जिसमें आप पास की चीज़ों को तो क्लियरली देख पाते हैं लेकिन दूर की चीज़ें आपको धुंधली दिखाई देती हैं, यानी clear objects are clear but distant vision is not clear और it is blurry. इसका ऑपोजिट बात करें तो फार साइटनेस, जिसे हाइपरोपिया के नाम से जाना जाता है, जिसमें पास की चीजें तो साफ नहीं दिखाई देती लेकिन दूर का विजन बिल्कुल क्लियर होता है। नेक्स्ट जो आई प्रॉब्लम है उसे एग्जाम्स में प्रीवियसली कई बार पूछा गया है, प्रेस बायोपिया। प्रेस बायोपिया को आप loss of near vision with ageing कह सकते हैं, यानी कि जैसे जैसे क्लाइंट की उम्र बढ़ती है वैसे वैसे उसके पास देखने की क्षमता भी कम होती चली जाती है। This is due to ageing process. इस डिजीज कंडीशन के अंदर पास रखे कोई भी आ, आर्टिकल को उसे पढ़ने में दिक्कत आती है, साथ ही साथ जो छोटे लेटर्स होते हैं उन्हें वो नहीं देख पाता। नेक्स्ट आता है refractive error type astigmatism. Astigmatism वह कंडीशन है जो कि आई की एनाटॉम, एनाटॉमी एबनॉर्मल होने के कारण होती है, यानी कि जैसे जैसे पर्सन की एज बढ़ती है उसकी आंखों की जो स्ट्रक्चर है वो बदलती जाती है और आंखों की स्ट्रक्चर बदलने के कारण कंप्लीटली आई का राउंड नहीं होने के कारण उसके अंदर प्रॉब्लम्स जनरेट होती हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि क्लाइंट को धुंधला दिखाई देने लगता है, उसके बाद उसके आईज में स्ट्रेन हो सकता है, क्लाइंट को लगातार हेडेक बना रहता है, उसे रात को देखने की प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है कैटरेक्ट, इसके रिगार्डिंग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि भारत में ब्लाइंडनेस का सबसे बड़ा कारण क्या है, तो आप बताएंगे कैटरेक्ट। इसे आप स्टार मार्क कर लीजिएगा, अपकमिंग राजस्थान सीएचओ एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। Most common cause of blindness in India, तो आप बताएंगे कैटरेक्ट। और अगर most common cause of blindness in India, ये तो अडल्ट के लिए हो गया, लेकिन अगर most common cause of blindness in India for children अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप बताएंगे vitamin A deficiency. Vitamin A की कमी के कारण बच्चों में सबसे ज्यादा अंधता होती है, ब्लाइंडनेस होती है, जबकि कैटरेक्ट जो है मोस्ट कॉमन या सबसे बड़ा कॉज है अडल्ट्स के अंदर ब्लाइंडनेस का। ये दोनों ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं।
Next question is, drug of choice for breast cancer is. Breast cancer में ड्रग ऑफ चॉइस किसे माना जाता है? Option A methotrexate, option B tamoxifen. Important question, दोनों ही एंटर एंटी कैंसर मेडिसिन हैं। Yes, exactly the answer is option B tamoxifen. Tamoxifen citrate breast cancer के लिए ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में इस्तेमाल की जाती है। Next question, which of the following terms refers to inability to carry out a learned movement on command in the absence of weakness or paralysis? आपको इन चारों ऑप्शंस में से उस टर्म को सेलेक्ट करना है जिसका मतलब किसी भी पेशेंट द्वारा लर्न मूवमेंट को कमांड देने पर न कर पाना बताती हो और पेशेंट के उस बॉडी पार्ट में जो कि इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए जरूरी है, ना तो उसमें वीकनेस है और ना ही पैरालिसिस है। क्या कहेंगे आप इस कंडीशन को? Option A agnosia, option B apraxia, option C athetosis, option D akinesia. The right answer is option B apraxia. Apraxia is a condition in which a patient is not able to perform any learned activity without any presence of weakness or paralysis. Remaining terms की भी बात की जाए तो ऑप्शन ए में जो एग्नोशिया टर्म दिया गया है, एग्नोशिया का मतलब होता है किसी भी फेमिलियर, फैमिलियर ऑब्जेक्ट को, अ, पहचान नहीं पाना, यानी कि आप किसी जगह को, किसी ऑब्जेक्ट को या किसी पर्सन को अच्छी तरह से मिले हैं, पहचानते हैं, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब आप उसे देखें तो आप उसे नहीं पहचान पा रहे हैं, तो ये कंडीशन एग्नोशिया कहलाती है। Refers to the failure to recognize familiar object perceived by senses.
नेक्स्ट टर्म है एथेटोसिस। एथेटोसिस शब्द का मतलब होता है बॉडी के फेस या एक्सट्रीमिटी वाले पार्ट में वॉर्म लाइक मूवमेंट। जिस प्रकार से वॉर्म्स होते हैं, कीड़े होते हैं, वो रेंग कर चलते हैं, क्रीपिंग मूवमेंट करते हैं, उसी प्रकार से पेशेंट की बॉडी के फेस या एक्सट्रीमिटी वाले हिस्से में मूवमेंट होना, क्रीपिंग और वॉर्म लाइक मूवमेंट होना एथेटोसिस के नाम से जानी जाती है। इसका आप वीडियो सर्च कर सकते हैं, एक बार इसे आप यदि देख लेंगे तो फिर आप भूलेंगे नहीं। नेक्स्ट अकाइनेशिया। अकाइनेशिया का मतलब होता है शरीर में ना तो वीकनेस है ना ही पैरालिसिस है, फिर भी कंप्लीट बॉडी की मूवमेंट बहुत ही ज्यादा रिड्यूस हो गई है, स्लो हो गई है, ये कंडीशन अकाइनेशिया कहलाती है। Next question is first line of body defence is. Body defence का फर्स्ट लाइन किसे माना जाता है? No options for this question. Yes, the correct answer is skin. हमारी स्किन को सबसे पहला डिफेंस लाइन माना जाता है। Skin is a first barrier that prevents us to become suffer with disease. Next question, blood flow through the coronary arteries primary occurs during. हमारे हार्ट को कोरोनरी आर्टरीज ब्लड सप्लाई पहुंचाती हैं और हार्ट तक इन कोरोनरी आर्टरीज के द्वारा ब्लड किस समय पहुंचाया जाता है? जब हार्ट डायस्टोल होता है तब, या फिर सिस्टोल होता है तब। मान लीजिए ये हमारे हार्ट की स्ट्रक्चर है, इसके चार चैम्बर्स हैं, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है और ये एरोटा है। जब हमारे हार्ट का लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है यानी सिस्टोल होता है तो उस समय एरोटा के अंदर ब्लड सप्लाई होती है और यहाँ से पूरी बॉडी के अंदर ब्लड पहुंचता है। लेकिन जब हार्ट को खुद ब्लड चाहिए होता है तो जब ये रिलैक्स होता है यानी कि डायस्टोल होता है तो उस समय इसे ब्लड सप्लाई पहुंचती है। तो हम कह सकते हैं हार्ट जब डायस्टोल होता है, रिलैक्स हो रहा होता है, तो उस समय कोरोनरी आर्टरी में ब्लड पहुंचता है और उसी से फिर आगे हार्ट को ब्लड सप्लाई मिलती है। Seventy to seventy five to eighty percent heart को ब्लड डायस्टोल के समय ही मिलता है।
Next question is myocardial infarction drug of choice. अगर किसी क्लाइंट को हार्ट अटैक आता है, मायोकार्डियल इंफ्राक्शन होता है, तो उस समय ड्रग ऑफ चॉइस किसे माना जाता है? मॉर्फिन सल्फेट या फिर naloxone? Very important question. Yes, exactly the answer is option A, morphine sulphate. जैसे ही हार्ट अटैक वाले पेशेंट को आप मॉर्फिन सल्फेट देते हैं तो इससे ब्लड वेसल्स डायलेट हो जाती हैं और क्लाइंट की जो ऑक्सीजन डिमांड होती है वो रिड्यूस हो जाती है, जिसके कारण क्लाइंट को रिलीफ पहुँचने लगता है। नेलोक्सोन जो है ओपियोइड ड्रग्स की ओवरडोज होने पर एज अ एंटीडोट यूज किया जाता है। नेलोक्सोन को आप नार्केन भी कह सकते हैं। Next question is what is the full form of DMPA? DMPA का फुल फॉर्म क्या होता है? Option A dimedroxy progesterone acetate, option B depot medroxy progesterone acetate. It is a contraceptive drug. इसका फुल फॉर्म आपको बताना है और प्रीवियस एग्जाम में इसे पूछा गया है। Yes, exactly the option B is correct here, depot medroxy progesterone acetate. एक बार फिर से रिवाइज करेंगे, depot medroxy progesterone acetate is a full form of DMPA and it is a contraceptive medicine.
So everyone, ये थी हमारी आज की nursing mcq क्लास। होपफुली ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और for nurses preparation YouTube channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। For nurses preparation Facebook, Telegram, Instagram पर भी एक्टिव है और रेगुलरली आपकी प्रिपरेशन के लिए एमसीक्यूज और वैकेंसी के इंफॉर्मेशन शेयर करता है। इन सभी सोशल मीडियाज पर for nurses preparation को फॉलो करने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए सभी लिंक्स पर क्लिक करें। Thank you so much, best of luck.